नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल होने वाले है, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। आप लोग देख रहे हैं कि जो रिटेल इन्वेस्टर है ना, इधर यहाँ पर Stock Market के अंदर है ना काफी ज्यादा इधर एक्टिव हो रहे हैं और इसकी जो परफॉर्मेंस है ना, आपको जो मार्केट के अंदर यहाँ पर जो डीमेट अकाउंट, जो ट्रेडिंग अकाउंट है ना, आप लोग डाटा उठाकर देख ही सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर जो रिटेल इन्वेस्टर है ना भैया इधर मार्केट के अंदर है इधर प्रवेश कर चुका है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि दोस्तों जो रिटेल इन्वेस्टर होता है वो डायरेक्टली मार्केट के अंदर आ जाता है, मार्केट के बारे में उसका क्या व्यू है, उसको कौन कौन से पॉइंट्स इधर याद रखने चाहिए कि मार्केट के अंदर इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग करने से पहले, तो वो उनका है ना दोस्तों पूरा ब्यौरा है ना वो नहीं बना पाता, जिससे उनकी जो इन्वेस्टिंग और जो ट्रेडिंग की जर्नी है ना काफी सारी इधर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो आज की वीडियो में पांच ऐसे पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे कि अगर आप भी अपने Stock Market की जो इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग की जर्नी यहां पर शुरू करने वाले हैं या फिर शुरू कर चुके हैं, तो अगर आप इन पॉइंटों को माइंड में रखते हो, इसके हिसाब से अगर आप लोग यहां पर काम करते हो तो आपकी जो मार्केट की जर्नी है ना बहुत ही ज्यादा अच्छी हो सकती है। देखिए सबसे पहले यहां पर दोस्तों आ जाता है रिस्क कैपेसिटी। जब भी आप मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट की या फिर ट्रेडिंग की इधर जर्नी शुरू करते हो तो आपको यह पता होना चाहिए कि आपका रिस्क जो कैपेसिटी है ना वो कितनी है। आपको अपनी रिस्क कैपेसिटी का ही आइडिया लेना, क्योंकि देखिए मार्केट के अंदर जो अप एंड डाउन का जो माहौल है ना कंटिन्यू जारी रहता है, कभी भी मार्केट है ना एक डायरेक्शन में नहीं भागता। तो जब भी आप कोई भी अपना दोस्तों जो अमाउंट यहां पर Invest करने जा रहे हो तो सबसे पहले आपको जो रिस्क कैपेसिटी देखनी है कि भैया मैं इतना अमाउंट यहां पर लगाने जा रहा हूं, अगर यहां पर मार्केट है ना डाउनवर्ड चली जाती है, अगर मुझे लॉस फेस करना पड़ता है तो मुझे मेरा जो रिस्क है ना इतने अमाउंट तक मैं लेके जा सकता हूं। तो यहां पर सबसे पहले और सबसे जरूरी आ जाता है कि भैया मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट तो हम कर रहे हैं, लेकिन हमारी रिस्क कैपेसिटी यानी कि हमारा जितना जो पोर्टफोलियो है ना उसके ऊपर हम है ना कितना ज्यादा रिस्क ले सकते हैं वो हमें है ना यहां पर मेंशन करना जरूरी है। तो यहां पर सेकंड पॉइंट आ जाता है कि मिक्स ऑफ इन्वेस्टमेंट, यानी कि आपको पता है कि जब भी हमारे पास कोई फंड रहता है, कुछ पैसे रहते हैं, तो हमें उसको है ना इन्वेस्टमेंट करना। तो यहां पर है ना हमारे पास है ना इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन है ना यहां पर अलग अलग होने चाहिए कि एफडी में हमें है ना कितना परसेंटेज इधर रखना है, इक्विटी मार्केट के अंदर हमने कितना पैसा इधर इन्वेस्टमेंट करना है, गोल्ड के अंदर हमें कितना इन्वेस्टमेंट करना है, या फिर दोस्तों अदर दोस्तों जो ऑप्शन हमारे पास रहते हैं। तो यहां पर जितना हमारा दोस्तों जो अमाउंट रहता है, जितना हमारा जो कॉर्पस रहता है, उसको हमने ना एक रेशियो के अंदर है ना डिवाइड करना है। उसी के बाद हमें है ना यहां पर इक्विटी मार्केट के अंदर यानी Stock Market के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है। और जब दोस्तों Stock Market के अंदर इन्वेस्टमेंट भी करते हैं ना तो वहां पर भी हमारे पास है ना भैया एक ऑप्शन होना चाहिए, हमें उसको है ना एक पूरा पूरा डिस्क्राइब करना चाहिए कि यहां पर लार्ज कैप के अंदर मुझे है ना कितना इन्वेस्टमेंट करना है, यहां पर मिड कैप के अंदर कितना इन्वेस्टमेंट करना है, और यहां पर स्मॉल कैप सेक्टर है ना उसके अंदर कितना जो परसेंटेज है ना वो इन्वेस्टमेंट करना है। वो हमारी एज, हमारा जो गोल है उसके ऊपर इधर है ना पूरा का पूरा भैया इधर है ना जो टारगेट इधर रहता है। दोस्तों यहाँ पर है ना ओवरऑल है ना जो हमारा जो इन्वेस्टमेंट है ना मिक्स तौर के ऊपर होना चाहिए, ताकि अगर किसी भी तरह का अप एंड डाउन का जो माहौल आता है तो यहाँ पर है ना हमारा जो पोर्टफोलियो के ऊपर ज्यादा इंपैक्ट ना पड़े। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि इतने सारे जो पॉइंट्स है ना हमें यहाँ पर अपने माइंड में रखने चाहिए जब भी हम अपनी इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग की जर्नी है ना मार्केट में शुरू करें।
देखिए यहाँ पर है ना मार्केट के अंदर है ना हर एक सेकंड है ना बहुत ही ज्यादा कीमती होता है और अगर हमें रियल टाइम जो अपडेट्स हैं अगर मिल जाए तो हमारा जो ट्रेडिंग का जो गेम है ना पूरा इधर चेंज हो सकता है। आज मैं एक ऐसे फीचर के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं जो आपके दोस्तों ट्रेडिंग की जो जर्नी है ना उसको एक जो अल्टीमेट एज है ना वो इधर देने वाला है। तो अब मार्केट रिसर्च का जो गेम है ना पूरी तरह से इधर बदलने वाला है, क्योंकि अपस्टॉक्स ने इधर लॉन्च किया अपना नया टीबीटी इंजन। ये कोई छोटा मोटा अपग्रेड नहीं है, एक बहुत बड़ा अपग्रेड है। तो डिटेल में मैं आप लोगों को है ना इधर बताने वाला हूं। दोस्तों अपस्टॉक्स पे अब टिक बाय टिक यानी कि जो टीबीटी डाटा का फायदा हम उठा सकते हैं, मतलब ये कि हर एक सेकंड का जो रियल टाइम डाटा और साथ में जो इसके नए फीचर है ना सुनकर है ना आप लोग दंग रह जाओगे। सबसे पहले ऑर्डर फ्लो इनसाइट्स, इससे के द्वारा आपको डायरेक्टली है ना इंस्टेंटली ये पता लग जाएगा कि आपने जो लिमिट ऑर्डर ये लगाया है वो मार्केट के अंदर है ना किस लेवल के ऊपर इधर स्टैंड करता है। साथ में आपको ये भी पता लगा कि आपने दोस्तों जो शेयर का ऑर्डर लगाया उससे आगे जो लाइन में ना कितने ऑर्डर इधर लगे हुए हैं, यानी कि यहाँ पर जो गैसिंग का गेम खत्म हो जाता है और साथ में यहाँ पर आपको जो लाइव अलर्ट्स है वो भी इधर मिल जाते हैं, ताकि आपका जो जो फोकस है ना यहाँ पर इन्वेस्टिंग और जो ट्रेडिंग का वो यहाँ पर मिस नहीं होता है। मार्केट वोलाटाइल हो नो प्रॉब्लम, मार्केट डाटा थर्टी के साथ आपको मार्केट के टॉप थर्टी लेवल का डाटा आपको मिल जाता है, जो पहले सिर्फ बड़े ट्रेडर को मिलता था वो आप डायरेक्टली आपके मोबाइल में है। इसमें डिमांड सप्लाई जोन का फीचर भी है, तो आपको यह पता लग जाएगा कि किस लेवल के ऊपर यहां पर सबसे ज्यादा बाइंग है, किस लेवल के ऊपर यहां पर सेलिंग है, यानी आपको मार्केट का जो ट्रेंड पकड़ने में है ना इधर काफी ज्यादा आसानी होती है। पहले आप लोगों ने भी देखा होगा जो जीटीटी ट्रिगर्स ऑर्डर थे वो इधर मिस हो जाते थे, लेकिन अभी है ना जो अपस्टॉक्स ने है ना इनका भी जो इलाज ढूंढ लिया है टीबीटी डाटा के साथ। अब आपके जो जीटीटी ट्रिगर्स ऑर्डर है ना वो एक्यूरेट होंगे, यानी मार्केट के अंदर प्राइस का किसी भी तरह का जो मोमेंटम रहेगा तो यहां पर हमसे मिस नहीं होगा। तो अपस्टॉक्स का जो टीबीटी इंजन है ना ट्रेडिंग को एक नए लेवल के ऊपर लेकर जा रहा है और हर एक मूव का यहां पर जो रियल टाइम अपडेट हमें मिल जाता है विद फुल ट्रांसपेरेंसी। दोस्तों मैं यहां पर फाइनली एक ही बात बोलना चाहूंगा, अगर आप अपने जो ट्रेडिंग को लेकर है ना सीरियस है और उसको नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हो तो यहां पर अपस्टॉक्स टीबीटी इंजन है ना उसको यहां पर आज ही आप ट्राई कीजिए। दोस्तों यहां पर थर्ड पॉइंट आ जाता है कि यहां पर जो इमरजेंसी फंड है ना उसको मेंटेन करना। देखिए जब भी हम यहां पर इक्विटी मार्केट के अंदर, Stock Market के अंदर या फिर अदर अगर हम अपने इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग की जर्नी यहां पर देखते हैं तो हमारे पास कुछ ऐसा इमरजेंसी फंड है ना हमारे बैंक अकाउंट में होना चाहिए कि अगर कुछ भी जो पारिवारिक स्थिति है या कुछ ऐसा माहौल क्रिएट हो जाए कि जिसमें हमें ना अर्जेंट जो है ना कैश की या फिर पैसे की रिक्वायरमेंट है, तो उसके बेस के ऊपर है ना हमारे पास कुछ ऐसा फंड है ना इमरजेंसी के तौर पर हमारे बैंक अकाउंट या फिर जहां पर भी आप है ना पैसा रखना पसंद करते हो वहां पर होना चाहिए। क्योंकि आपको पता है कि जो मार्केट का जो दौर है ना दोस्तों, जो सर्कल है ना वो up and down up and down का माहौल इधर रहता है। तो यहां पर है ना उस हिसाब से हमें अपना दोस्तों जो इन्वेस्टमेंट की जो जर्नी शुरू करनी है कि अगर इस तरह की कोई कंडीशन इधर आ जाती है तो हमारे पास है ना कुछ ऐसा इमरजेंसी फंड आना चाहिए, मतलब होना चाहिए जो हमारे दोस्तों जो रिक्वायरमेंट रहेगी उससे मीटअप हो जाए, ताकि हमें दोस्तों जो इक्विटी मार्केट या Stock Market के अंदर हमने जो पैसा इन्वेस्टमेंट कर रखा है उसके अंदर है ना हमें छेड़खानी नहीं करनी पड़े। यानी कि यहाँ पर है ना दोस्तों इमरजेंसी जो फंड है ना वो हमें इधर क्रिएट करना है और उसी के बेस के ऊपर है ना हमें अपने आगे की जो स्ट्रेटेजी इधर बनानी है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों फोर्थ पॉइंट आ जाता है कि रीबैलेंसिंग ऑफ पोर्टफोलियो। देखिए यहाँ पर है ना जब भी हम दोस्तों मार्केट के अंदर है ना कोई स्टॉक्स पिक करते हैं, किसी कंपनी को वॉच लिस्ट पर रखते हैं, तो ये जरूरी नहीं है कि हमारे जो जिस तरह का जो है ना यहाँ पर अजम्पशन किया उसी तरह से मार्केट इधर जाएगा। हो सकता है दोस्तों कुछ कंपनियां यहाँ पर डाउनवर्ड आ जाए, कुछ यहाँ पर अच्छी मोमेंटम दे दे। तो यहाँ पर है ना हमें अपने पोर्टफोलियो को है ना कंटिन्यू है ना इधर वॉच करना है और यहाँ पर देखते रहना कि कौन सी कंपनी यहाँ पर अच्छी परफॉर्मेंस इधर देनी है, कौन सा सेक्टर ग्रो कर रहा है। तो यहाँ पर उसी हिसाब से ना टाइम टू टाइम है ना हमें अपना जो पोर्टफोलियो है ना यहाँ पर रीबैलेंस जो करने के ना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों लास्ट पॉइंट आ जाता है सेक्टर डाइवर्सिफिकेशन। देखिए जब भी हम मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें है ना पार्टिकुलर जो सेक्टर्स हैं वो इधर चूज करने हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर हम एक ही सेक्टर के अंदर या दो सेक्टरों के अंदर अगर हम पूरा अमाउंट है ना इन्वेस्टमेंट कर देंगे तो अगर कल वो अगर उस सेक्टर के अंदर गिरावट देखने को मिली तो हमारा पूरा पोर्टफोलियो इधर रेड के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पर है ना जो अलग-अलग जो सेक्टर्स है ना उनका डाइवर्सिफिकेशन का जो बेनिफिट हमें लेना है और उसी हिसाब से हमें हमने जो पोर्टफोलियो है ना उसको इधर बनाना है, क्योंकि यहाँ पर सेक्टर डाइवर्सिफिकेशन में ना हमेशा देखा गया है कि अगर एक सेक्टर डाउनवर्ड मोमेंटम इधर दे रहा है तो दूसरा सेक्टर उसको कवर अप कर लेता है अपवर्ड साइड मोमेंटम देके। तो यहाँ पर जो सेक्टर डाइवर्सिफिकेशन है ना वो भी हमें अपने पोर्टफोलियो में बहुत ज्यादा जरूरी है। तो दोस्तों आप लोग ये पॉइंट देख रहे होंगे, इन पॉइंटों को मद्देनजर रखते हुए आप अपने दोस्तों इक्विटी मार्केट यानी कि Stock Market के अंदर इन्वेस्टिंग की जो जर्नी है ना वो यहां से जारी कर सकते हो। तो फाइनली यदि आप भी यहां पर जो Stock Market की पल पल की जो रियल टाइम जो अपडेट्स है वो इधर पाना चाहते हो और अपने दोस्तों जो इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग के जो experience को अगर आप इनहेंस करना चाहते हो तो ये सब आपका दोस्तों पॉसिबल बनाता है अपस्टॉक्स, जिसका जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करके है ना भैया आप अपनी जो इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग की जर्नी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।